Hey guys, welcome back channel. दोस्तों I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा, मैं आपको आज एक प्रिंस कट में एक Dress बना के दिखाने वाला हूँ, जो कि प्रिंस कट यहाँ शोल्डर से आएगा और ऐसे जाते हुए ये साइड में पॉकेट चला जाएगा। ठीक है, इसका मैंने आप ये देख सकते हैं, मैं आपको इसमें डिटेल में कटिंग और स्टिचिंग पूरा दिखाने वाला हूँ। ये जो पॉकेट्स हैं दोनों तरफ मैंने पॉकेट दी है और इनको कैसे कट किया जाएगा, कैसे स्टिच किया जाएगा, मैं पूरा आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, थोड़ा सा हमें भी सपोर्ट करें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसे ए line में कट कर लिया है। मैंने बाजू भी कट कर लिए और आगे पीछे के पल्ले भी कट कर लिए हैं। बाजू और बैक पल्ला मैंने साइड कर देना है। ये मैंने फ्रंट का पल्ले का गला और हाला छाट लिया है। इस तरीके से कंधे के बीचों बीच में से मैंने एक मार्क किया है और जहाँ पे हमारी पॉकेट होती है करीब 20 इंच के आसपास, मैंने इसको एक ये शेप देके मैंने कट कर लिया है। तो इस तरीके से कट कर लेने के बाद उसके बाद हम जो है ये जो हमारा साइड का पैनल निकला है इसे में हम पॉकेट के लेंथ का एक कपड़ा हम एक्स्ट्रा कट कर लेंगे। जो हमारी पॉकेट होती है उतनी लंबाई बढ़ा के हम इसे एक पीस और एक्स्ट्रा कट कर लेंगे जो हमारे साइड पैनल में लगेगा। इस तरीके से देखिए मैंने साइड मैच कर लेनी है और साइड के बाद इसमें जो मार्जिन लिया जाएगा वो हम इस पैनल में ऐड कर लेंगे। जो पॉकेट देनी है वो हम प्लस कर लेंगे। तो छः से सात इंच की जो पॉकेट होती है वो हमने इसमें प्लस कर ली है। अब इतना काम हमने कर लिया है। अब हमें जो है ये हमारा नीचे वाला लेयर हो जाएगा। अब एक कतरन हमने और ले ली है जो हमारे मेन लेयर में ऊपर की तरफ रहेगा। इस तरीके से देखिए जो हमारे नीचे का पॉकेट का फैब्रिक है वो मैंने नीचे का नीचे वाले पोर्शन से मैंने मैच कर लेना है। ठीक है, मैच कर लेने के बाद इसके ऊपर जो हम साइड का पैनल जो सेंटर का पैनल है वो रखेंगे। जहाँ से हमारी पॉकेट स्टार्ट हुई है हम वहाँ से मैच करके रखेंगे और जो पॉकेट का ऊपर का लेयर रहेगा मेन अंदर रहेगा बट ऊपर साइड रहेगा वो हम इसमें से निकाल लेंगे। जैसे कि आप ये देख सकते हैं ये हमने इस तरीके से कट कर लिया है। ये हमारा यहाँ पे लग जाएगा और जो नीचे में रहेगा पूरा कंधे से नीचे तक वो हमारा ये वाला हो जाएगा। इस तरीके से कुछ हमारा फाइनल हो जाएगा। अब इसको कैसे सिला जाएगा उसके लिए आप चैनल पे बने रहें। तो अब हम आ चुके हैं मशीन पे। ये आप देख सकते हैं मैंने कट कर लिया है। कट कर लेने के बाद ये कैसे स्टिच कर दिया जाएगा वो आप पूरा देखें एंड तक, ताकि आपको प्रॉपरली वीडियो समझ में आए। ठीक है, तो ये जैसे कि हमने जो पल्ले ऊपर वाले कट किए थे इस तरीके से हमने मैच करके इसको एक पैर के मार्जिन से सिल लेना है। इसको हम एक पैर के मार्जिन से सिल लेंगे। ये देखिए जितना हमें मुंह खोलना है हम उतने को सिल के पलट लेंगे। जिसे मैंने एक तरफ सिला है उसी तरीके से मैं दूसरी तरफ भी सिल लूँगा। तो गैस जितना भी आपको पॉकेट का मुंह देना है, I mean जो ओपन पोर्शन है साढ़े छः सात इंच, उतना आपको जो है ऐसे पलट लेना है कुछ इस तरीके से, और उतना ही आपको प्रिंस पैनल की चौड़ाई देनी है।
इस तरीके से हमने जो है सिल लेना है। सिल लेने के बाद इसको हमें एक पैर की सिलाई लगा के इसको फिनिश कर लेना है। इस तरीके से हम नखूनी लगा लेंगे और एक पैर की सिलाई लगा के हम इसे फिनिश कर लेंगे। जैसे हम पैंट में साइड की पॉकेट फिनिश करते हैं, हम सेम उसी तरीके से एक पल्ले को हम बना ले रहे हैं, ऊपर वाले पल्ले को, और जो हमारा नीचे वाला पल्ला होता है वो हमारा कंधे से लग के आएगा। तो इस तरीके से हमारा फाइनल किया जाएगा। गैस अगर आपको कुछ कन्फ्यूज़न हो रही है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको दूसरी तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं एक और ड्रेस बना के प्रॉपरली डिटेल में मैं और कोशिश करूंगा कि आपको बेटर तरीके से समझाया जा सके। ये दोस्तों बहुत अच्छी और यूनिक एक ड्रेस बनने वाली है, तो आप एंड तक बने रहें और सीखें कैसे बनाया जाएगा। इस तरीके से देखिए मैंने पैर की सिलाई लगा ली है और जैसे मैंने इधर सिलाई लगाई है ये आप देख सकते हैं, इसी तरीके से हम दूसरी साइड सिलाई लगाएंगे। तो ये आप देखें हमारा कुछ इस प्रकार से कपड़ा है, ये आप देखें इस तरीके से सिल दिया जाएगा। ठीक है, ये हमारी ये वाली दूसरी साइड है, ये आप देखें इसमें भी हमें कट लगा लेना है। जो हमने कपड़ा सिलना है एक पैर के मार्जिन से उसको हम नखूनी लगा लेंगे और एक पैर के मार्जिन से पहले हम स्टिच कर लेंगे। जैसे हमारे पॉकेट के पास मुंह जो ओपन होता है वहाँ पे होता है। नॉर्मली जो आप साइड में पॉकेट देते हैं पैंट में, जिस तरीके से हम ऊपर वाला पल्ला बनाते हैं सेम उसी तरीके से हम बनाएंगे। बस ये गोल हो जा रही है, वो आपकी सीधी होती है। तो इस तरीके से देखिए मैंने एक पैर के मार्जिन से सिल लेना है, जितना हमने ओपन रखना है, जहाँ से हमारा हाथ डालने में आसानी रहे, बस हमें उतना ही ओपन कर रहे हैं। इस तरीके से देखिए मैंने सिल लेना है, ये आप देखें ये हमने सिल लिया है। इस तरीके से हमने सिल लेना है। तो कुछ इस प्रकार से हमारा रेडी हो गया। ये हमारे सेंटर का पैनल है। अब दोनों साइड के पैनल लगने बाकी हैं। तो जो साइड का पैनल है वो अब ऐसे जोड़ा जाएगा। तो जोड़ने का जो तरीका है और फाइनल तक का मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ आप एंड तक बने रहें और वीडियो स्किप ना करें ताकि आपको प्रॉपरली समझ में आ जाए। इस तरीके से देखिए मैंने मार्क लगा लिया है और जहाँ से हमने निशान लगाया है वहीं पे हमारी दोनों लेयर्स के पॉकेट्स का जो ओपनिंग रहेगा सामना वो हो जाएगा। अब इस तरीके से हमें इसे कंधे के पास से सिलते हुए आना है आधे इंच के मार्जिन से, और ये हमें प्रॉपरली जो हमने निशान लगाया था वो हमें प्रॉपरली निशान को निशान पे मैच करना है। वो बेसिकली क्या होगा कि वो हमारा जहाँ से हमारी पॉकेट स्टार्ट हो रही है हमारा वो निशान था। ठीक है, इस तरीके से हम सिलते हुए आएंगे, इस तरीके से देखिए। और उसके बाद जो है जो हमारा ये फैब्रिक था, जो हमारे पॉकेट का कपड़ा था, जो हमने सात इंच एक्स्ट्रा काटा था ऊपर वाले लेयर, हमने उसमें आपस में मैच करके और इसको सिलाई लगा देना है। अब ये क्या होगा कि अब ये हमारा पलट जाएगा।
इसको जब हम पलटेंगे तो हमारा एक प्रॉपरली पॉकेट के साथ एक साइड पैनल तैयार हो जाएगा, जो कि हमारे हिप्स तक जाएगा। ये देखिए हमने जब पलटा तो इस तरीके से हमारा पलटने के बाद रेडी हुआ है और ये हमारी पॉकेट है और इस तरीके से हमारी पॉकेट रेडी होके आ जाएगी। ये आप देखें, ये हमारी यहाँ से पॉकेट स्टार्ट हो गई है। ये आप ये आप देखें, ये हमारी पॉकेट है। तो जिस तरीके से हमने वो सिलाई लगाई थी उसी तरीके से हम इसमें भी सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से देखिए, वो हमने ऊपर से नीचे सिलाई लगाई थी, ये हम नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे। तो इस तरीके से हम आपस में पॉकेट टू पॉकेट मैच कर लेंगे। फिर जो हमने सेंटर का एक निशान लगाया था जहाँ से हमारी पॉकेट स्टार्ट हो रही है, उसको हम मैच करते हुए पूरा ऊपर तक सिलते हुए चले आएंगे, कुछ इस प्रकार से। ये आप देख सकते हैं हमने एक बिल्कुल एक्यूरेट मैच कर दिया है। मैच करने के बाद अब हम ऊपर की ओर सिलते हुए चले आएंगे, बिल्कुल कंधे पे एक्यूरेट मिला देंगे। ये जो हमारा लेयर है, ये हमारे दोनों लेयर्स बिल्कुल एक्यूरेट मैच होने चाहिए। अगर हमारा कोई भी लेयर छोटा बड़ा पड़ा तो हमारे पीस में प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब ये आप देखें, ये हमारे साइड के जो पॉकेट के नीचे साइड का पोर्शन है, ये हमारी पॉकेट है। पॉकेट की लेंथ आप देख सकते हैं सात से आठ इंच की है और आराम से फ़ोन वगैरह आप छोटी पर्स वगैरह बिल्कुल आराम से कैरी कर सकते हैं इसी पॉकेट में। और ड्रेस की ड्रेस रहेगी विद पॉकेट रहेगी। इस तरीके से हमने जो है पॉकेट सिल लेना है। जैसे मैंने इस साइड की सिली थी उसी तरीके से मैंने दूसरी साइड की सिलाई लगा लेनी है। और जो हमारा सेंटर का जो प्रिंस पैनल का आ, कट था उसको हम एक पैर की सिलाई से फिनिश कर लेंगे। ये आप देखें, इस तरीके से हम एक पैर के मार्जिन से सिलाई लगा लेंगे कुछ इस प्रकार से। उससे क्या होगा कि आपका जो भी फैब्रिक है एक डायरेक्शन की तरफ प्रॉपरली फिक्स रहेगा। जब स्टिच हो जाएगा तो आपका जो भी फैब्रिक है अंदर जो मार्जिन के रूप में है वो आपका प्रॉपरली स्टिच हो जाएगा, तो इधर उधर भी नहीं भागेगा, फिनिशिंग और अच्छी आ जाएगी। जहाँ तक हमारी पॉकेट है हमें वहाँ तक प्रॉपरली स्टिच कर देना है और प्रॉपर टाका लगा के हमें हटा लेना है इस तरीके से। तो ये आप देखें, हमारी जो साइड पैनल है, पैनल भी लग गया है और पॉकेट भी लग गई है। कुछ इस प्रकार से हमारे अंदर के साइड का पोर्शन दिखने वाला है। और अब हम दूसरी साइड में सिलाई लगा लेंगे। तो जो हमारे पॉकेट का मुंह है हम वहीं से स्टार्ट करेंगे, जो हमारी ओपनिंग है, और ऊपर की ओर सिलाई लगाते हुए चले आएंगे एक पैर के मार्जिन से। तो दोस्तों मैंने बहुत आसान तरीका बताया है। I hope आपको ये पॉकेट लगानी आ गई होगी, कटिंग करना भी आ गया होगा। और किसी भी चीज़ की अगर आपको माइंड में क्वेरीज है तो आप कमेंट कर सकते हैं, कमेंट का मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। कोई भी क्वेश्चन होगा मैं उसका सॉर्ट आउट ज़रूर करूंगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ये हमारा मेन पीस बन के तैयार हो चुका है, पॉकेट लग के तैयार हो चुकी है। ये हमारे दोनों साइड के पॉकेट्स हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें फाइनल करना है। तो मैं और एक पट्टी कट कर लेता हूँ। गले को मैं और एक पट्टी से फिनिश करने वाला हूँ क्योंकि हमें रेडीमेड लुक देना है। तो गले में हम और एक पट्टी लगाएंगे इस तरीके से, हल्का सा हम खींच के लगाएंगे ताकि हमारे गले की फिनिशिंग अच्छी रहे और गला हल्का सा ब्रॉड है, बोट टाइप का है, ताकि फैले ना, कंधा गिरे ना और फैले ना। कंधी पे, गले पे जब हम पट्टी खींच के लगाते हैं तो हमारी कंधी बिल्कुल फिट होके आती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप ओरे पट्टी का यूज़ करते हैं तो आप हल्का सा ओरे पट्टी खींच के रखें, उससे आपके गले की फिनिशिंग और फिटिंग थोड़ी अच्छी हो जाती है। उसके बाद हमने जो है इसको पैर के मार्जिन से हमें जो है मोड़ देना है और उसके बाद जो है हम बाद में इसको हम एक पैर की सिलाई से फिनिश कर देंगे। इस तरीके से जो है हमें सिलाई लगा लेना है। अब हम ये जो पट्टी मोड़ रहे हैं इसके हम पट्टी के बिल्कुल लब पे सिलाई लगा रहे हैं। जिस साइड मैंने पहले सिलाई लगाई थी उसी साइड सिलाई लगा रहे हैं, बाहर साइड सिलाई नहीं लगा रहे क्योंकि हम सिलाई करने वाले हैं गले में। तो हम जिस साइड हमने पहले सिलाई लगाई थी हमने उसी साइड सिलाई लगा के इसे फिक्स कर लेना है। इस प्रकार से दोस्तों बहुत ईजी तरीके से हमने जो है और ये पट्टी लगा लेनी है और हमें पीस को जो है फाइनल कर लेना है स्टेप बाय स्टेप। तो इस तरीके से देखिए मैंने फिक्स कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। अब जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करके निकाल लेंगे। कट करने के लिए आप देख सकते हैं जो मैंने तरीका यूज़ किया है, आप कुछ ऐसा यूज़ करें। आप जो है अंदाजे में कैंची ना चलाएं, आप प्रॉपरली पहले अच्छे से कपड़े को बिछा लें, जहाँ पे भी बिछाना है अपने टेबल पे या मशीन पे। देन उसके बाद जो इसका पट्टी का एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको बहुत सफाई से और फिनिशिंग से बिना मेन पीस के कटे हुए हमें कट कर लेना है। उसके बाद हम कंधी जोड़ देंगे और साइड की फिटिंग लगा देंगे। तो इस प्रकार से जो है आप देख सकते हैं हमने कंधी को अच्छे से मैच कर लेना है और कंधी पे एक सिलाई लगा देनी है आधे इंच के मार्जिन से, ये आप देखें। और गले को हम बाद में फिनिश कर लेंगे, एक पैर के मार्जिन से हम गले को बाद में सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से हमें कंधी जोड़ लेनी है। तो ये आप देख सकते हैं हमने कंधी की सिलाई भी लगा ली है। अब हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। तो कुछ इस तरीके से मैंने बहुत आसानी तरीके से आपको बना के दिखाया है। फिटिंग की सिलाई का हमने मार्क पहले ही लगा रखा था, तो जो हमने चटका लगा रखा था हमने उतना ही मार्जिन लेते हुए फिटिंग की सिलाई लगा देनी है। तो इस तरीके से जो है मैंने फिटिंग की सिलाई लगा ली है। धीरे धीरे जो है मैं एंड में जाते जाते मार्जिन कम करता चला जाऊंगा ताकि हमें जो घेर देना है वो अच्छे से निकल के आए। जिस तरीके से मैंने एक साइड सिलाई लगाई थी उसी तरीके से मैंने दूसरी साइड भी सिलाई लगा लेना है। और जहाँ पे आपके पॉकेट का जॉइंट मैच कर रहा है वहाँ पे हमें टाँके लगा के उसे अच्छे से मजबूत कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, हमें बाजू चढ़ानी है, तो बाजू मैंने पहले ही बना ली थी। बाजू को सीधा करना है, आर्मोल को आर्मोल से मैच करना है, जो सी बाजू जिस साइड चढ़ेगी। उसके बाद हमने जो है बाजू का चटका, बाजू का जॉइंट साइड के जॉइंट से हम एक पैर आगे रखते हैं, तो वो सब चीज़ें देखते हुए हमने बाजू को चढ़ा देना है। साइड का जो मार्जिन होता है, बाजू का जो मार्जिन होता है, हम उसे पीछे साइड भेजते हैं, तो उससे हमारे बाजू की फिटिंग और फिनिशिंग और अच्छी हो जाती है। तो उस तरीके से हमें जो है सिलाई लगा लेनी है और बाजू हम नीचे रखते हैं, बॉडी ऊपर रखते हैं। आधे इंच के मार्जिन से बॉडी खींचते हुए हम बाजू को चढ़ा देंगे।
एक सिलाई लगा देंगे और दूसरी सिलाई हम हल्का सा खींच के लगा देंगे क्योंकि कॉटन है। इन केस पहनते टाइम थोड़ा खिंचता है तो हमारा वो चीज़ अच्छे से खींच के सिलाई लगाएंगे तो टूटेगा नहीं। तो इस तरीके से हमने पहले एक सिलाई लगा लेनी है, उसके बाद हल्का सा खींच के हमें एक दूसरी एक सिलाई और लगानी है। उससे क्या होगा कि हमारी फिटिंग और फिनिशिंग और नीट एंड क्लीन रहेगी और कस्टमर कैसे भी खींचतान करेगा तो उसकी सिलाई टूटेगी नहीं। तो इस तरीके से हमें करना है complete step by step. I hope आपको ये तरीके पसंद आए होंगे, कटिंग का भी स्टिच का भी। और जो मैंने आपको टिप्स बताई हैं, अगर आपने वीडियो पूरी देखी है, ध्यान से देखी है, तो आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिल चुकी होगी। इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को शेयर्स भी कर सकते हैं आप। इस तरीके से जैसे मैंने एक बाजू चढ़ाई थी उसी तरीके से मैंने दूसरी बाजू चढ़ानी है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, जॉइंट जो है मैं बाजू का जॉइंट साइड के जॉइंट से एक पैर आगे रखता हूँ। एक पैर मीन्स आधा सेंटीमीटर, ठीक है। और मार्जिन जो भी होता है साइड का, चाहे बाजू का हो चाहे बॉडी का हो, वो मैं पीछे की साइड भेजता हूँ। और मोड़ के अच्छे से कम से कम स्टिच होता है हमारी सिलाई में, बाकी हम मोड़ के साइड में भेज देते हैं। कंधी का मार्जिन हम बैक साइड भेजते हैं, साइड का मार्जिन भी हम बैक साइड भेजते हैं। बाजू नीचे रखते हैं, बॉडी हल्की खींच के चढ़ाते हैं, उससे हमारी फिटिंग और फिनिशिंग बहुत अच्छी हो जाती है। स्पेशली डीप गले में ये अगर आप मेथड यूज़ करते हैं तो आपकी कंधे गिरने की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। कंधा बैठने की बहुत अच्छी तरीके से आपका कंधा बैठेगा और जो भी कंधा बैठने की प्रॉब्लम्स आती थी वो सारी शॉर्ट आउट हो जाएंगी। आप दो चार पीस में अगर आप ट्राई करेंगे तो आप खुद फील करेंगे कि आपकी पहले से अब जो है बाजू अच्छी तरीके से बैठ रही है। इस तरीके से दोस्तों हमने सिलाई लगा के और एक सिलाई और लगाना है खींच के, ताकि हमारी बाजू पहनते टाइम अगर खिंचती है तो हमारी सिलाई टूटे ना, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने फाइनल कर लिया है। आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी इजी तरीका से पूरे पीस को फाइनल कर लिया है। और अब हम एंड में जो है नीचे की लेंथ फिनिश कर देंगे। तो नीचे की लेंथ मैं हाफ इंच की मार्जिन से जो है सिल दूंगा, हाफ इंच भराव और हाफ इंच मोड़ के हिसाब से। तो I hope आपको ये तरीके काफ़ी पसंद आए होंगे। और ये हमारा बनने के बाद पूरा लुक आया है और ये हमारी ड्रेस बनने के बाद तैयार हुई है। आप देख सकते हैं ए line में मैंने ड्रेस बनाया है। सिंपल और इजी स्टेप बाय स्टेप मैंने कट करके दिखाया है, स्टिच करके दिखाया है। ये आप देख सकते हैं ये हमारे साइड की पॉकेट है और जो कि आप देख सकते हैं अच्छा खासा ओपन एरिया है। आपको फ़ोन या छोटी या छोटी पर्स डालने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और हाइट भी अच्छी है, विड्थ भी अच्छी है। इसमें आप आराम से फ़ोन यूज़ कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं मैंने एक फ़ोन डाला है और फ़ोन गुम हो चुका है। काफ़ी अच्छे से स्टेप बाय स्टेप मैंने बना के दिखाया है। तो दोस्तों इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करें, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरीके की और वीडियोस देखते रहें। हमें दे दीजिए इजाज़त, हम मिलते हैं किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।